रिलाक्स हेलो मस्टर पीछे टेका लगा लो वो मैं पानी का पेक बना के दू क्या तुमसे कुछ बात करनी है पहले मुझसे बात कर तेरा धन्दा पानी कह है सॉफ्ट्वेर इंजिनियर अनाथ है पहले ये बदा तु इसको बहुत प्यार करता है करता हूँ सिर्फ प्यार ही या शादी वादी का भी कोई इरादा है शादी करना चाहता हूँ लेकिन वेकिन कुछ नहीं यह रिश्टा पक्का है आज रजिस्ट्रार आफिस में तेरी और इसके शादी होगे समझें तो और क्या तुझे तो खुश होना चाहिए नाम मंगनी सीधा ब्यां नहीं वो प्यार हुए अभी बस एक ही घंटा हुआ अच्छा तो तू क्या पार के डिस्कों में जाके डिसाइड करेगा तक यह बात भाई को पता चल जाए तेरे हाथ पा किereं है अच्छाद को मैं धाएफ में ठीक से सेटल नहीं हुआ हूं अभे जब मेरी बेहन ने तुझे पसंद किया ना तेरी लाइफ वए ही पर सेट हो गई लेकिन अबे शुब काम में लेकिन कैसा चल लेकिन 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 अभे क्या लेकिन लिकिन लगार रखा अब शादी है तो घरवाले, रिष्टेदार, मतलब आपके रिष्टेदार और दोस्तों का इन्वाइट करना? मेरी बहन मेरी एकलोती रिष्टेदार है, उसने तुझे लाइक किया, तुने उसको लाइक किया, और मैंने तुझे लाइक किया, रेजिस्टरार आफिस चल वड़ा वड़, तेरी शादी आज ही होगी सौरी पापा पौने ग्यारा को लव कनफेस किया, और साड़े बारा को भाई ने शादी करवा दी, चट लव पट ब्या का इससे बड़ा एक्जामपल पूरे इंसानी इतिहास में नहीं मिलेगा हेलो, हाई भाभी, बोलो अर्चुन, वो मैं आज रात घर नहीं आने वाला हूँ, पर क्यों, मेरी सुहाग रात है, तुम्हारे सुहाग रात है, लाफों दो, रुको, वो मेरे दोस्त की सुहाग रात है, तो सब दोस्त मिलकर सेलिबरेट कर रहे है, अबे, तेरे दोस्त की सब मिलकर उसे एंगरेच करना चाहते हैं ठीक है ठीक है रात पाली कर गया हुआ इफ यू डूंट माइन मन में छोटा सा डाउट है कोई भी लड़की किसी रेप्यूटेट फैमिली में शादी करना चाहेगी तुमने उन सब से हटके गुम्ना मनाद से शादी क्यों की मेरी एक बड़ी बहन भी थी अर्चुन उनकी शादी बड़े खांदान में हुई लेकिन वो पूरा परिवार उनके साथ एक बहू की तरह नहीं बलकि नौकरानी जैसा बरताफ करता कुछ महीनों बाद दीदी ने सिवसाइड कर लिया मैंने और भाईया ने तब ही फैसला कर लिया था कि हम फामिली को ना देखकर लड़के की अच्छाई को देखेंगे पदा है अगर तुम अनाथ ना हो देना तो तुमसे प्यार होते हुए भी मैं तुमसे शादी ना करती फंस गया कुछ दिनों तक अनाथ ही बने रहना होगा तुम अदास मत हो आज तुम्हारी दीदी बहुत खुश होगी लेकिन उसके लिए थोड़ी मेहनाद करनी होगी ठीक है अर्जुन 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 उठो अर्जुन थोड़ी देर और जोने दो ना भावी कौन भावी किसकी भावी अभी तुमने भावी कहा मैं ऐसा ही हूँ अपने मन की इच्छाओं की सपने देखता हूँ अगर मेरी एक बड़ी फैमली होती तो रोज कहता थोड़ी देर और सोने दो ना भावी आज नास्ते में क्या है मॉम डांटी है मतना पापा भाईया गाड़ी के चाबी देना लेकिन ये सिर्फ एक सपना ह आँख खुलने के बाद मैं और मेरी तन्हाई अकेले रह जाते हैं रूट जाओं तो मनाने वाला भी कोई नहीं होता ऐसा मत कहो अरजुन मैं हूँ ना तुम्हारे लिए आज ही हम किराय का घर लेंगे और दोनों एक नई लाइफ शुरू करेंगे क्या कहते हैं किराय पर क्यों लेंगे तुम्हारे भाया का इतना बड़ा घर है वो घर नहीं गुंडो का अड़्डा है इसलिए फर्स नाइट के लिए भाया ने ये वाला होटेल बुक किया था अब उम्र भर तो यहां रह नहीं सकते हम खोद का आश्याना बनाएंगे अपनी एक पहच जाओ मैं तैयार होकर घर ढूंडती हूं अधिक से करना दोस्त की शादी कैसी रही ठका हुआ चहरा आखें असी लाल दोस्त की शादी में ऐसा हल मुझे तो लगता है दाल में जरूर कुछ काला है अरे सुआगरात में बहुत काम होता है ना या चीची इसके दोस्त की स्वाहग रात थी अर्चुन तो अंदर जा अंक्यू बाभी तू अपना काम कर कि सारा दिन मस्ती चलो पढ़ाई करो पड़ो पापाजी इन्हें किराय के लिए घर देखना है नमस्ते अंकल नमस्ते पपाजी इन्हें उपर का माला दिखाऊं क्या हाँ उपर जाने के लिए हॉल से ही जाना पड़ता है अच्छा पापाजी ने हर कमरा वास्तु के हिसाब से बनवाया है यह थूसरा बैडरूम है वाव बहुत खूबसूरत घर बनाया है अंकल आइजस्ट लवड़ इट थैंक्स लॉट इन्होंने नहीं बनाया है बिल्डर ने बनाया है खरामेशा बिल्डरी बनाते हैं मेरे जैसे वकील नहीं यह मेरा बड़ा बेटा रभी मेरे अंडर एसिस्टेंट डॉयर का काम करता है यह मेरी बड़ी बहु हाउस वाइफ मेरा एक और भी बेटा है वो जरा अंदर है उसके बारे में बात ना की जाए तो वही अच्छ रह कर दूँगा और किसी के लिए दस रुपे कम नहीं किये इसके लिए सीधे दस हजार कम कर दीए बात इगेट की शकल तेरी मा जैसी है सिस्फ शकल मिलने से दस हजार का डिसकाउंट पार्गेट इट समझ ले तेरी मां को तबदे रहा हून कितने महिनों का एडवांस तु थ मिलाने से आखड़ जाती है गर्दन हलो अर्जुन गुड न्यूज कल रात सुवागरात हो गई और आज सुबह गुड न्यूज भी अच्छा वो गुड न्यूज नहीं एक घर पसंद किया है उनली 20,000 रेंट तुमारी चॉइस मैं जानता हूँ कोई अच्छा ही घर ढूंडा होगा और पता है तीन महीने का एडवांस भी दे दिया तीन महीने का एडवांस क्यों पूरे साल का दे दो यह क्या दोनों जगए एक ही साथ भजन बज़ रहा है तुम्हारे फोन से भी बाबा का ही भजन सुनाई दे रहा है वो मेरे ओफिस के पास एक बहुत बड़ा मंदिर है क्या तुम शास्त्री नगरवाले आडवोकेट के घर गई हो हाँ गई हूँ पर तुम्हें कैसे पता क्लासिफाइज में आड़ पड़ा था ने ने हमें नहीं चाहिए इतना इरिटेट क्यों हो रहे हो तुम उझसे शादी करने का आफसोस तो नहीं हो रहा ना तुम्हें ऐसा क्यों कह रही हो आई रेली लव यू आम वेरी हैपी बस घर में गड़बड है वहां के लोग ठीक अच्छा चौर नहीं एक नंबर का लोफर है यह नालायक मेरा बेटा है आपका पॉकेट जीन के बागा है पॉकेट नहीं मेरा सुक्चैन यह नालायक होमगाट के सेलेक्शन से भाइब क्या है कहा गया ए लड़की सुनो एक सिल्की हेर वाले किसी लड़के को देखा वो इसी तरफ भाग कर आया है नहीं तो ओ नहीं देखा ओ फूल कुमारी यह अपनी कमर के पीछे किसे चुपा रही हो मेरा बॉइफ्रेंड है वैसे भी उस लोफर की ऐसी गल्फ्रेंड नहीं हो सकती चलो फिर से चक्मा दे गया उतरी इतनी खुबसूरत कमर का ब्यूटिफुल ओनर कौन है तू हाँ मैं हूँ उस दिन फ्रंट स अर आज बैक से और तो और कमर भी पकड़ी आरे जान बूच कर थोड़ी पकड़ी एमर्जेंसी ती इसलिए पकड़ी सौरी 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 बोलने से क्या होता है पतली कमर के लिए कि इसलिए करना पढ़ता है सुबसुबा योगा इवनिंग में जॉगिंग आइस्क्रीम खा रोते नहीं बच्चा चोकलेट खाओगे